लड़की हूँ, सच सबके सामने लाने के लिए मैं भी लड़ सकती हूँ। Priyanka Gandhi जी, राजनीति के दृष्टिकोण से शायद अपना उठाया गया ये कदम आपको एकदम सही लगे। मैं राजनीति तो नहीं जानती, पर समाज और नैतिकता का धर्म इसके लिए आपको कभी माफ़ नहीं करेगा। जिन माँ बेटी को आपने टिकट दिया है उन पे चार सौ बीसी नकली टीसी बनवाने का मुकदमा दर्ज है। उसी में उनकी ज़मानत भी अभी अभी खारिज हुई है। जिस परिवार को आपने टिकट दिया उन पे दर्जनों से अधिक मुकदमे Unnao में ही दर्ज हैं। जब मेरी माँ को टिकट मिला था तब तो आपकी पार्टी को सारा धर्म अधर्म याद आ गया था। इसी मुकदमे में उन्होंने तीन बार समय बदला, पहले दोपहर के दो बजे, फिर शाम के छः बजे, फिर रात के आठ बजे। ये एडमिटेड फैक्ट है कि उस समय मेरे पिता की लोकेशन सत्रह किलोमीटर दूर उनके Unnao कार्यालय की पाई गई। मेरे पिता नार्को टेस्ट के लिए तैयार थे, पर इन्होंने नार्को टेस्ट के लिए भी मना कर दिया। मैं आज भी सबके सामने कहती हूँ कि अगर एक भी सबूत है कि मेरे पिता ने इनकी तरफ आंख उठा के भी देखा है तो मेरे पूरे परिवार को फांसी की सज़ा सुना दी जाए। आपके भाई पे भी तो ऐसे ही आरोप लगे थे। एक परिवार को जो बर्बाद कर दे ऐसी राजनीति मेरा Unnao कभी नहीं स्वीकारेगा। दस मार्च को आपको इसका परिणाम भी दिख जाएगा। हमारा Unnao का आशीर्वाद मेरे साथ था और हमेशा रहेगा। धन्यवाद।
ABP NEWS आपको रखे आगे।